नमस्कार साथियों, मैं चंदन सिंह नेगी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Negi ji classes में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी ज़िलों की सीरीज चल रही है और उसमें हमारा आज का टॉपिक है pauri garhwal part 2। और आज के हमारे इस वीडियो pauri garhwal part 2 में हम जानेंगे पौड़ी की जनसंख्या, यहाँ के प्रमुख स्थान, यहाँ के मंदिर, यहाँ के संस्थान तथा यहाँ के कुछ प्रमुख मेलों के बारे में। और इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे pauri garhwal की जनसंख्या के बारे में। पौड़ी जिले की कुल जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार छः लाख सत्तासी हज़ार दो सौ इकहत्तर है, जो कि राज्य की कुल जनसंख्या का 6.8% है। अब अगर बात की जाए यहाँ के लिंगानुपात की, तो यहाँ का लिंगानुपात 1103 है, यानी 1000 पुरुषों पर 1103 महिलाएं हैं, यानी यहाँ का लिंगानुपात काफ़ी अच्छा है। इसके बाद बात की जाए अगर यहाँ की साक्षरता की, तो पौड़ी जिला बयासी दशमलव जीरो दो प्रतिशत साक्षर है। अब जानते हैं यहाँ के कुछ प्रमुख स्थानों के बारे में। तो इसमें हम सबसे पहले जानेंगे पौड़ी नगर के बारे में। पौड़ी में स्थित है गढ़वाल मंडल का मुख्यालय, जिसे 1970 में बनाया गया था। ये पौड़ी नगर 1650 मीटर की ऊंचाई पर कंडोलिया की पहाड़ी पर स्थित है और इसे उन्नीस सौ बयानबे में एक हिल स्टेशन के रूप में घोषित किया गया था। और यहाँ पौड़ी नगर से ठीक सामने देखने पर आपको नजर आएंगी हिमालय की खूबसूरत पहाड़ियाँ, जो कि बिल्कुल सफ़ेद बर्फ़ से ढकी रहती हैं। पौड़ी नगर से लगभग 4-5 किलोमीटर की दूरी पर घुड़दौड़ी में स्थित है इंजीनियरिंग कॉलेज। यहाँ इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोर्स कराए जाते हैं। इसके अलावा पौड़ी नगर के रांसी में एक स्टेडियम का निर्माण किया गया है, जो कि एशिया में दूसरा सबसे ऊंचाई पर स्थित स्टेडियम है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार ये परीक्षाओं में पूछा जाता है कि, कि एशिया का दूसरा सबसे ऊंचाई पर स्थित स्टेडियम कहाँ पर स्थित है, तो वो स्थित है पौड़ी में। अब इसके बाद जानते हैं पौड़ी के एक और प्रमुख नगर के बारे में, जो है श्रीनगर। श्रीनगर पौड़ी शहर से 30 किलोमीटर की दूरी पर अलकनंदा नदी के तट पर बसा हुआ है। इस नगर की स्थापना 1358 में गढ़वाल नरेश महीपति शाह ने की थी, लेकिन गढ़वाल राज्य की राजधानी यहाँ पर 1515 में राजा अजयपाल द्वारा स्थापित की गई थी। ये नगर 1804 से 1815 तक गोरखाओं के अधीन रहा तथा 1815 से भारत की आज़ादी तक ये नगर अंग्रेजों के अधीन रहा। यहाँ पर 1973 में गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, जो कि 2009 में अब ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी बन चुकी है।
इसके अलावा श्रीनगर के श्रीकोट में एक मेडिकल कॉलेज भी है, जो कि उत्तराखंड में सबसे कम फीस पर मेडिकल की पढ़ाई करवाता है। इसके अलावा यहाँ पर 2010 में एनआईटी की भी स्थापना हुई है, जो कि अभी यहाँ पर एक अस्थायी भवन में चलाया जा रहा है। इसके अलावा श्रीनगर में पॉलिटेक्निक कॉलेज, आईटीआई कॉलेज, ये सभी सरकारी संस्थान भी स्थापित हैं। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी गढ़वाल के एक और प्रमुख नगर कोटद्वार के बारे में। कोटद्वार, जिसे कि गढ़वाल का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, ये एक समतल भूमि पर बसा हुआ भाबर क्षेत्र है। इसके अलावा जो पौड़ी गढ़वाल का एकमात्र रेलवे स्टेशन है वो भी स्थित है कोटद्वार में। जी हाँ, कोटद्वार ही वो अंतिम स्टेशन है जो कि पौड़ी गढ़वाल में स्थित है। इसके अलावा कोटद्वार का एक और नाम मोरध्वज भी है, क्योंकि यहाँ नज़दीक में ही एक मोरध्वज नाम का एक किला है, जिस कारण कोटद्वार को भी मोरध्वज कहा जाता है। ये जो कोटद्वार शहर है ये खो नदी के तट पर बसा हुआ है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। ये कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है कि कोटद्वार किस नदी के तट पर बसा हुआ है, तो आपका आंसर होगा खो नदी। यहीं कोटद्वार शहर से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है प्रसिद्ध सिद्धबली मंदिर, जो कि हनुमान जी का एक प्रसिद्ध सिद्धपीठ है। और इस मंदिर में हर साल दिसंबर माह में एक सिद्धबली मेले का आयोजन होता है। अब जब हम कोटद्वार की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पर जान लेते हैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट को। 2017 में उत्तराखंड में दो नए नगर निगम बनाए गए हैं, एक है कोटद्वार, दूसरा है ऋषिकेश। और अब उत्तराखंड में नगर निगमों की कुल संख्या आठ हो गई है। 2017 में दो नए नगर निगम ऋषिकेश और कोटद्वार बनाए गए थे। अब इसके बाद हम बात करते हैं पौड़ी के एक प्रमुख स्थान कण्वाश्रम के बारे में। ये जो आश्रम है ये कोटद्वार से लगभग 10 किलोमीटर दूर हेमकूट और मणिकूट पर्वतों के बीच मालिनी नदी के तट पर स्थित है। ये जो स्थान है कण्वाश्रम, ये प्राचीन समय में वैदिक शिक्षा का केंद्र था। महाकवि कालिदास ने भी यहाँ से शिक्षा प्राप्त की थी और यहीं रहकर उन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना की थी। आज भी यहाँ पर आश्रम पद्धति के अनुसार ही शिक्षा दी जाती है। इसके अलावा ये स्थान महर्षि गौतम, विश्वामित्र व कण्व ऋषि की तपस्थली भी रहा है। यहीं कण्वाश्रम में ही राजा दुष्यंत व शकुंतला का प्रेम प्रसंग हुआ था और उनके पुत्र भरत का जन्म भी यहीं पर हुआ था। और इन राजा भरत के नाम पर ही आगे चलकर देश का नाम भारत पड़ा। इनके किस्से कहानियाँ तो आपने किताबों में पढ़ी ही होंगे। बचपन में किताबें जो आती थी उनमें भरत के बारे में काफ़ी कहानियाँ किस्से होते थे। महाकवि कालिदास ने इस स्थान को किसलय प्रदेश कहा है।
बाद में डॉक्टर संपूर्णानंद ने 1955 में कणाश्रम के महत्व को पुनः स्थापित करने का प्रयत्न किया था। अब बात करते हैं पौड़ी के एक और शहर कालागढ़ के बारे में। ये जो कालागढ़ स्थान है ये कोटद्वार से लगभग 48 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और कालागढ़ जो ये फेमस है वो फेमस है यहाँ पर स्थित बांध के लिए। ये शहर वैसे तो कोई ज़्यादा बड़ा शहर नहीं है। यहाँ पर रामगंगा नदी पर एक जल विद्युत बांध स्थित है जिसकी ऊंचाई 128 मीटर है। इस बांध का निर्माण यहाँ पर 1961 में प्रारंभ हुआ था और 1974 में इसने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। इस बांध की जो कुल उत्पादन क्षमता है वो एक सौ अट्ठानवे मेगावाट की है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और शहर दुगड्डा के बारे में। दुगड्डा यानी जिसका एक उपनाम नाथोपुर भी है। ये पौड़ी का एक छोटा पहाड़ी नगर है। इस शहर को 19वीं सदी में पंडित धनीराम मिश्र ने अपने खेत पर बसाया था। ब्रिटिश शासन काल के समय भी यह स्थान व्यापारिक और राजनीति का केंद्र रहा था। इसके अलावा 1930 में चंद्रशेखर आज़ाद भी यहाँ पर आए थे। उनके एक साथी थे भवानी सिंह रावत, जो कि यहाँ के स्थानीय निवासी थे। उन्हीं के साथ चंद्रशेखर आज़ाद भी यहाँ पर आए थे। चंद्रशेखर आज़ाद यहाँ पर एक हफ्ते रहे थे और यहाँ पर उन्होंने पिस्टल चलाने की ट्रेनिंग भी ली थी। जो ये दुगड्डा शहर है, यहाँ पे दो नदियों का संगम होता है, एक है सिलगाड़ और दूसरी है लंगूरगाड़। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार ये परीक्षाओं में पूछा जाता है कि दुगड्डा में किन दो नदियों का संगम होता है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू जी भी यहाँ पर दो बार आए थे, एक 1930 में और दूसरी बार 1945 में। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और शहर खिरसू के बारे में। जो ये खिरसू है, ये कोई बहुत बड़ा शहर नहीं है, ये ये एक छोटा सा एक स्थान है जो कि पौड़ी शहर से लगभग 19 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और ये स्थान जाना जाता है अपने शांत वातावरण के लिए। यहाँ पर पर्यटक घूमने के लिए आते हैं और यहाँ से आपको हिमालय की पहाड़ियाँ साफ-साफ देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा जो खिरसू है ये अपने सेब के बागों के लिए भी प्रसिद्ध है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और शहर लैंसडाउन के बारे में। ये जो लैंसडाउन है ये कोटद्वार से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है। ये एक हिल स्टेशन है और इस हिल स्टेशन की खोज अट्ठारह सौ सत्तासी में वायसराय लॉर्ड लैंसडाउन ने की थी, इसीलिए उन्हीं के नाम पर इस स्थान का नाम लैंसडाउन पड़ा। इसके अलावा गढ़वाल राइफल का मुख्यालय भी यहीं लैंसडाउन में ही स्थित है। यहाँ पर एक प्रसिद्ध कालेश्वर मंदिर भी स्थित है, जिस कारण पहले इस नगर को कालेश्वर भी कहा जाता था। यहाँ पर सरकार ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर एक कृत्रिम झील का निर्माण किया है, जहाँ पर आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं। अब इसके बाद जानते हैं pauri garhwal के कुछ प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में। यहाँ पर से भी परीक्षाओं में कई बार प्रश्न बनते हैं, तो इन सबको भी आप ध्यान से याद कर लें। तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे धारी देवी मंदिर के बारे में।
ये मंदिर श्रीनगर से 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है।
ये मंदिर काली माता को समर्पित है। इस मंदिर के विषय में लोगों का मानना है कि जैसे जैसे दिन गुजरता है वैसे यहाँ मूर्ति में बदलाव आता है। मूर्ति का चेहरा पहले लड़की का होता है, फिर औरत का और फिर एक बूढ़ी औरत में बदल जाता है। ऐसा यहाँ की लोगों की मान्यता है। ये मंदिर पहले अलकनंदा नदी के तट पर बना हुआ था, लेकिन अब यहाँ पर अलकनंदा डैम बनने के कारण इस मंदिर को इसके स्थान के ऊपर उठा दिया गया है, यानी अब ये मंदिर नदी के बीच में स्थित है। इसके बाद जानते हैं एक और स्थान सोम का भांडा के बारे में। ये स्थान देवलगढ़ में स्थित है और यहाँ पर कुछ प्राचीन स्मारक हैं और स्मारकों में कुछ लिखा हुआ है जिसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। इसके अलावा देवलगढ़ में नाथ सिद्धों की गुफाएं भी स्थित हैं। इसके बाद जानते हैं पौड़ी में स्थित केशवराव मठ के बारे में। ये मठ श्रीनगर के पास में स्थित है और इस मठ का नाम दक्षिण भारत के केशव राय के नाम पर केशव मठ पड़ा था, क्योंकि आज से लगभग 800 वर्ष पूर्व जब केशव राय बद्रीनाथ की यात्रा पर आए थे तब वे थकने के कारण इस स्थान पर सो गए थे। उनके सपने में भगवान बद्री ने उन्हें आगे न बढ़ने की आज्ञा दी और इसी स्थान पर अपनी मूर्ति होने की सूचना दी और उस मूर्ति को केशव राय ने निकालकर इसी स्थान पर स्थापित कर दिया और तब से यहाँ पर केशव राय मठ बनाया गया। इसके बाद आप जानते हैं शंकर मठ के बारे में। ये जो शंकर मठ मंदिर है ये श्रीनगर से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। लोगों का मानना है कि इस मठ का निर्माण आदि गुरु शंकराचार्य द्वारा किया गया था, इसीलिए इस मठ का नाम शंकर मठ पड़ा। यहाँ भगवान विष्णु तथा लक्ष्मी की भी प्रतिमाएं हैं। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक प्रसिद्ध मंदिर कमलेश्वर मंदिर के बारे में। ये मंदिर श्रीनगर के पास में स्थित है और यहाँ पर मान्यता है कि भगवान राम ने भगवान शिव को एक हज़ार कमल के फूलों से उपासना की थी। भगवान राम को ऐसा लगा कि एक फूल कम है, इसलिए उन्होंने एक हज़ार फूलों से भगवान शिव की उपासना की थी, इसीलिए इस मंदिर का नाम कमलेश्वर मंदिर पड़ा। इसके अलावा ये मंदिर पुत्रदाता के रूप में भी प्रसिद्ध है। ये परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है कि पुत्रदाता मंदिर के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और मंदिर नीलकंठ महादेव के बारे में। ये मंदिर ऋषिकेश से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर भगवान शिव का एक प्राचीन मंदिर स्थित है और पौराणिक कथाओं के अनुसार जब समुद्र मंथन से विष निकला तो भगवान शिव ने उसे ग्रहण कर लिया। जब उन्होंने इस विष को ग्रहण किया तो विष के प्रभाव के कारण उनका कंठ नीला पड़ गया। तब से भगवान शिव को नीलकंठ महादेव भी कहा जाने लगा और ये मंदिर नीलकंठ महादेव को ही समर्पित है। ये जो मंदिर है ये यहाँ पर शुंभ और निशुंभ नाम के दो पर्वतों के बीच में स्थित है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और मंदिर बिनसर महादेव के बारे में।
ये मंदिर पौड़ी जिले के थैलीसैंण में स्थित है। वैसे एक बिनसर महादेव का मंदिर अल्मोड़ा में भी स्थित है, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं pauri garhwal वाले बिनसर महादेव के बारे में। इस मंदिर को वीणेश्वर स्वामी भी कहा जाता है और कार्तिक पूर्णिमा को यहाँ पर एक मेला भी लगता है। कहीं कहीं पर इस मंदिर को बिंदेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और मंदिर ज्वालपा देवी के बारे में। ये मंदिर सतपुली से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और ये मंदिर देवी दुर्गा का एक प्रसिद्ध शक्तिपीठ है। इसके अलावा यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये मंदिर पश्चिमी नयार नदी के तट पर स्थित है। अब इसके बाद बात करते हैं pauri garhwal के एक और मंदिर ताड़केश्वर मंदिर के बारे में। ये स्थान लैंसडाउन से 36 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और पौराणिक कथाओं के अनुसार ताड़िकासुर नाम का एक राक्षस था जिसने इस स्थान पर भगवान शिव की तपस्या की थी और भगवान शिव ने ही उसे आशीर्वाद दिया था कि ये स्थान मेरे और तुम्हारे नाम से हमेशा जाना जाएगा। अब इसके बाद बात करते हैं एक और स्थान देवलगढ़ के बारे में। ये परमार वंश के राजाओं की राजधानी थी, लेकिन बाद में जब स्थानांतरित कर दी गई थी। यहाँ पर गढ़वाल नरेशों की कुलदेवी राज राजेश्वरी देवी का प्राचीन मंदिर भी स्थित है। अब इसके बाद बात करते हैं कोट महादेव के बारे में। पौड़ी जिले में स्थित यह मंदिर महर्षि वाल्मीकि की तपस्थली रही है और एक मान्यता यह भी है कि माता सीता यहाँ के फलस्वाड़ी गांव के मैदान में कार्तिक शुक्ल के दिन धरती में समाई थी। अब इसके बाद बात करते हैं यहाँ के एक और मंदिर क्यों कालेश्वर के बारे में। यह मंदिर पौड़ी शहर में स्थित है और यहाँ पर शिवरात्रि और जन्माष्टमी को मेले का आयोजन भी होता है। अब इसके बाद बात करते हैं पौड़ी के एक और मंदिर कंडोलिया मंदिर के बारे में। पौड़ी शहर से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है प्राचीन कंडोलिया मंदिर और ये मंदिर कंडोलिया देवता को समर्पित है। तो ये तो थे pauri garhwal के मंदिर। और अब बात करते हैं यहाँ के मेलों के बारे में। तो इसमें हम सबसे पहले जानते हैं पौड़ी के एक प्रसिद्ध मेले गिंदी के मेले को। ये जो गिंदी का मेला है ये डाडा मंडी और थल नदी क्षेत्र में मकर संक्रांति के दिन आयोजित होता है। इसके बाद एक और मेला है तारकेश्वर मेला। ये मेला हर साल तारकेश्वर मंदिर में लगता है। इसके बाद एक और मेला है खैरलिंग का मेला। ये मेला पौड़ी में छः से सात जून को लगता है। इसके बाद अगला मेला है किंग कालेश्वर का मेला, या जिसे क्यों कालेश्वर का मेला भी कहा जाता है। ये मेला शिवरात्रि और जन्माष्टमी के अवसर पर पौड़ी शहर में लगता है। इसके बाद एक और मेला है कांडा का मेला। ये मेला पौड़ी में भैया दूज के दिन लगता है। इसके बाद अगला मेला है एकेश्वर का मेला। ये मेला बैसाख को सतपुली में लगता है। इसके बाद एक और प्रसिद्ध मेला है दनगल का मेला, और जो ये दनगल का मेला है ये भी सतपुली में आयोजित होता है।
इसके बाद जानते हैं एक और मेले को, जो है ज्वालपा देवी का मेला। जो ये ज्वालपा देवी का मेला है, ये नवरात्रों में ज्वालपा देवी मंदिर में लगता है। इसके बाद एक और मेला है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली स्मृति मेला। ये मेला तेईस अप्रैल को pauri garhwal में लगता है। इसके बाद एक और प्रसिद्ध मेला है कणाश्रम मेला। ये मेला 11 से 12 फरवरी को कणाश्रम में लगता है। इसके बाद एक और मेला है भुवनेश्वरी देवी मेला, और ये मेला बैसाख माह में सतपुली के सागुंडा स्थान पर लगता है। इसके बाद एक और मेला है सिद्धबली जयंती मेला। ये मेला एक से सात जनवरी को सिद्धबली मंदिर में लगता है। तो यहाँ तक हमने जाना pauri garhwal की कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। और अब आज के पांच प्रश्न आप लोगों के लिए, जिनका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। तो हमारा पहला प्रश्न है, पुत्रदाता मंदिर किस मंदिर को कहा जाता है? हमारा दूसरा प्रश्न है, ज्वालपा देवी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? हमारा तीसरा प्रश्न है, लैंसडाउन की खोज किसने की थी? हमारा चौथा प्रश्न है, दुगड्डा का उपनाम क्या है? हमारा पांचवा प्रश्न है, कोटद्वार किस नदी के तट पर स्थित है? तो आपको हमारा आज का ये वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं तथा हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक व शेयर करें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल नेगी जी क्लासेस को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम जब भी अपना नया वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके। तो अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।